दोस्तों, आज हम अपने इस एपिसोड में एक उस कहानी पर बात करने वाले हैं जिसमें अर्जुन और कर्ण के युद्ध के समय उनके बीच में अश्वसेन नामक नाग आ गया था, जिसने एक बाण के रूप में कर्ण के धनुष से छूटकर अर्जुन पर आक्रमण किया था। यदि उस समय भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को नहीं बचाया होता तो उस महाभारत युद्ध का परिणाम कुछ और ही होता। दोस्तों, यह अश्वसेन नाम का नाग कौन था और क्यों वह कर्ण का साथ लेकर अर्जुन को मारना चाहता था, चलिए जानते हैं इस कहानी के बारे में। दोस्तों, अपने पिछले एक एपिसोड में अर्जुन को कहाँ से मिला था गांडीव धनुष में हमने यह बताया था कि जब अग्निदेव खांडव वन को जला रहे थे तब देवराज इंद्र उन्हें वह वन जलाने नहीं दे रहे थे। उस समय अर्जुन और भगवान श्री कृष्ण ने अग्निदेव की मदद करने के लिए देवराज इंद्र के साथ युद्ध करके उनको रोका था और तब अग्निदेव उस खांडव वन को पूरी तरह जला पाए थे। दोस्तों, उसी कहानी में हमने यह भी बताया था कि उस खांडव वन में देवराज इंद्र का मित्र takshak naag का परिवार भी रहता था। दोस्तों, जिस समय अग्निदेव खांडव वन को अपनी अग्नि से भस्म कर रहे थे उस समय takshak naag उस खांडव वन में नहीं था, परंतु उसकी पत्नी और पुत्र अश्वसेन उस वन की आग में फंस गए थे। उस समय takshak naag की पत्नी ने अपने पुत्र को निगल लिया था और आकाश में उड़ चली थी। तब अर्जुन ने तक्षक की पत्नी को अपने बाण का निशाना बना दिया था, जिससे तक्षक की पत्नी मर गई थी, परंतु उसका पुत्र अश्वसेन जीवित बच गया था। दोस्तों, अश्वसेन को यह बात मालूम थी कि उसकी मां को अर्जुन ने मारा है, इसलिए वह हमेशा अर्जुन से बदला लेने के बारे में सोचता रहता था। महाभारत के सत्रहवें दिन जब अश्वसेन को यह पता चला कि आज अर्जुन और कर्ण का युद्ध होने वाला है, तो वह कुरुक्षेत्र में आ गया और एक बाण का रूप बनाकर कर्ण के तरकश में घुस गया। कर्ण युद्ध करते समय अपने तरकश से बाण निकालकर अपने धनुष पर चढ़ाता था और अर्जुन पर छोड़ता था। इसी बीच बाण बना अश्वसेन नाग कर्ण के हाथ में आ गया और उसने उसे अपने धनुष पर चढ़ाकर अर्जुन पर छोड़ दिया। दोस्तों, जब कर्ण ने उस अश्वसेन नाग को बाण के रूप में अर्जुन पर छोड़ा तो भगवान श्री कृष्ण को छोड़कर यह कोई नहीं जान पाया था कि वह बाण नहीं एक नाग है। उस समय भगवान श्री कृष्ण को अर्जुन की मृत्यु अपने सामने दिखाई पड़ी। तब उन्होंने अर्जुन को बचाने के लिए अपने पैर से रथ को दबा दिया था। भगवान श्री कृष्ण के ऐसा करने से रथ के पहिए जमीन में धंस गए थे और साथ ही रथ के घोड़े भी झुक गए थे। तब वह बाण रूपी अश्वसेन अर्जुन की जगह अर्जुन के सर के मुकुट से जा लगा था, जिससे वह मुकुट सर्प अग्नि से जलता हुआ जमीन पर जा गिरा था।
अपना वार खाली जाता देख उस अश्वसेन नाग ने फिर से कर्ण के तरकश में बाण बनकर घुसने की कोशिश की, परंतु कर्ण ने उसे देख लिया और उससे पूछा कि तुम कौन हो और मेरे तरकश में क्यों घुस रहे हो। तब अश्वसेन ने कर्ण को पूरी बात बताकर उससे कहा कि मुझे एक बार फिर से अपने धनुष पर चढ़ा दो, इस बार मैं तुम्हारे शत्रु अर्जुन को जीवित नहीं छोड़ूंगा। तब कर्ण ने उस नाग से कहा कि मैं अर्जुन को अपने बल से मारूंगा, उसके लिए मैं किसी दूसरे के बल का आश्रय नहीं ले सकता हूं, इसलिए तुम चले जाओ यहां से। दोस्तों, अश्वसेन से कर्ण की यह बात सही नहीं गई तो उसने अपना भयंकर रूप धारण कर खुद ही अर्जुन को मारने के लिए दौड़ पड़ा, परंतु तब गांडीवधारी अर्जुन ने अपने बाणों से उस नाग के छह टुकड़े करके उसे यमलोक भेज दिया था। तो दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी अपने कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। साथ ही इस वीडियो को शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।